हेलो, जय श्री राम एवरीवन। दोस्तों, आज की इस video में हम एक अलग ही चीज के ऊपर बात करने वाले हैं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही अजीबो-गरीब और काफी पॉपुलर भारत में हो रही है ये चीज। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ dragon fruit की। दोस्तों, dragon fruit ki kheti के बारे में आज हम जानने वाले हैं किस तरीके से करते हैं और दोस्तों क्या क्या आपको मतलब अगर आप करना चाहते हैं तो किस तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं आप, ये आपको इस video में देखने को मिलेगा। दोस्तों, जो dragon fruit है देखने में काफी अजीबो-गरीब होता है, जिसके बाद इसको हर देश में कुछ अलग नाम से जाना जाता है। दोस्तों, आज भारत के किसान है ना, इसको यहाँ पे उगाकर लंदन, बहरीन तक एक्सपोर्ट कर रहे हैं। यानी कि दोस्तों मतलब, और ये उन क्षेत्रों के लिए सबसे ज्यादा लाभदायक है जहां पर कम बारिश होती है, वहां पर दोस्तों इसका अच्छे से उत्पादन करके काफी मोटा मुनाफा कमाया जा सकता है।
अब आप dragon fruit ki kheti किस प्रकार से कर सकते हैं, चलिए जानते हैं। और सबसे पहले बात करते हैं उपयुक्त मिट्टी के बारे में। दोस्तों, dragon fruit ki kheti के लिए जो सबसे उपयुक्त मिट्टी मानी जाती है वो है बलुई दोमट मिट्टी, और रेतीली मिट्टी भी इसके लिए सबसे उपयुक्त मानी जाती है, काफी अच्छी मानी जाती है। अगर ऐसी मिट्टी में आप इसकी खेती करते हैं तो आप काफी फायदे में रहेंगे। इसके अलावा dragon fruit के खेती के लिए जो भूमि का पीएच मान होना चाहिए वो पीएच मान साढ़े पाँच से सात के बीच तक का होना चाहिए। अब बात करते हैं dragon fruit ki kheti के लिए उपयुक्त जलवायु कैसी होनी चाहिए। तो dragon fruit ki kheti के लिए उष्णकटिबंधीय यानी कि ट्रॉपिकल मौसम सबसे बेहतरीन माना जाता है। इसके अलावा 50 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्रों में भी इसकी खेती काफ़ी अच्छी की जा सकती है। और अब बात करते हैं इसकी dragon fruit ki kheti के लिए सबसे उचित तापमान कौन सा होता है। तो तापमान की बात करें तो 20 डिग्री सेल्सियस से 30 डिग्री सेल्सियस तक का तापमान dragon fruit ki kheti के लिए सबसे उपयुक्त माना जाता है। और dragon fruit के पौधों को ज़्यादा धूप की आवश्यकता नहीं पड़ती है, इसीलिए इसकी जो खेती होती है dragon fruit ki kheti, इसमें आप शेड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि पॉली हाउस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं पौधों को धूप से बचाने के लिए।
चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं dragon fruit की वैरायटीज़ की। तो तीन वैरायटीज़ के dragon fruit आते हैं। एक तो येलो dragon fruit होता है, व्हाइट dragon fruit होता है और रेड dragon fruit होता है। और तीनों की कीमत ही अलग अलग होती है। जैसे अपना व्हाइट और जो रेड वाला है ये लगभग सौ से दो सौ रुपये किलो तक बिकता है बाजार में। और वहीं दोस्तों जो अपना येलो वाला होता है वो काफ़ी रेयर होता है, इसको दोस्तों लगभग चार सौ से आठ सौ रुपये प्रति किलो में बेचा जाता है बाजार में। लेकिन वहीं अगर आप ये मंडियों में बेचोगे तो आपको ज़रूर थोड़ा रेट कम मिलेगा, लेकिन अगर आप डायरेक्ट लोगों को बेचोगे तो आपको इतना मुनाफा होगा।
जैसे किसी भी फसल को बोने से पहले उसके खेत को तैयार करना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो चलिए अब बात करते हैं dragon fruit ki kheti करने से पहले उसके खेत को किस प्रकार से आप तैयार करना चाहिए। दोस्तों, dragon fruit ki kheti करने से पहले आपको खेत की अच्छे से जुताई कर देनी चाहिए, तीन से चार बार इसकी तिरछी जुताई कर देनी चाहिए। उसके बाद आपको गोबर की खाद का इस्तेमाल करना चाहिए, मिट्टी में मिला देना चाहिए। उसके बाद आपको क्या करना चाहिए, एक बार पानी चला देना चाहिए। पानी चला देने के बाद आपको फिर से जुताई कर देनी चाहिए, ताकि जो बड़े-बड़े गटले हैं मिट्टी के वो भी टूट जाए और जो मिट्टी है वो काफ़ी भुरभुरी हो जाए। इसके बाद दोस्तों आपको पाटा लगाकर खेत को समतल कर देना चाहिए और लेवल में कर देना चाहिए खेत को। इस प्रकार से आपका जो dragon fruit का जो खेत है वो तैयार कर सकते हैं आप।
चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं आप dragon fruit की रोपाई किस तरीके से कर सकते हैं, कितनी दूरी होनी चाहिए पौधे के बीच में, तो इन सब चीज़ों को आप जान लेते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों बात करते हैं किस तरीके से रोपाई करते हैं। तो इसको दो तरीके से रोपाई कर सकते हैं, एक तो इसकी कलम बनाकर या फिर इसके बीजों से। dragon fruit को जब आप बीज से काटते हैं तो जब जो अंदर का पार्ट रहता है उसमें काले काले बीज होते हैं, उन बीज को अपन बो सकते हैं, लेकिन ये कमर्शियल पर्पज के लिए उपयुक्त नहीं है क्योंकि वो बीज एक पौधा बनने में काफ़ी लंबा समय ले लेंगे जो कि अपन को मंजूर नहीं है। इसीलिए हम दूसरी मेथड को चुनते हैं जो कि है कलमों का कटिंग का इस्तेमाल करना। दोस्तों लगभग जब अपन बोते हैं dragon fruit को तो जो मदर ड्रैगन प्लांट आता है लगभग अपन 20-20 सेंटीमीटर की कटिंग बनाते हैं और उन कटिंग को लगभग दो दिन के लिए दोस्तों सूखा गोबर और जिसके बाद फिर अपना रेत और जिसके बाद अपनी जो मिट्टी इनका मिश्रण बना के उसमें दो दिन के लिए रखा जाता है और धूप में नहीं रखा जाता है। जिसके बाद दोस्तों क्या करते हैं, जो दो दिन बाद वो जो अपनी कटिंग है उसको बोया जाता है। अब कितनी कितनी दूरी पे बोया जाता है ये जानते हैं। तो दोस्तों लगभग पौधे से पौधे की दूरी दो बाई दो मीटर होती है, दो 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 बाई दो मीटर की दूरी रखी जाती है dragon fruit के प्लांट में। तो इस डेंसिटी का आपको ध्यान रखना है, ज्यादा कम मत कर देना। जिसके बाद दोस्तों जब बोते हैं तो आप गड्ढा बनाकर उसमें अपनी जो कलम होती है, अपनी जो कटिंग होती है उसको लगाते हैं। तो आप क्या करते हैं, साठ बाई साठ का साठ फीट चौड़ा लंबा और साठ फीट गहरा गड्ढा बनाकर उसमें अपनी कलम को लगाते हैं। और दोस्तों समय के साथ जैसे पौधा बड़ा होता है उसको सहारे की जरूरत होती है, इसलिए कई लोग क्या करते हैं कंक्रीट, सीमेंट या फिर दोस्तों अपना जो लकड़ी के खंभे होते हैं उनका इस्तेमाल करते हैं सहारा देने के लिए।
अब चलिए दोस्तों बात करते हैं उर्वरक की कि dragon fruit के पौधों को आपको किस प्रकार से आपको उर्वरक देना चाहिए। दोस्तों dragon fruit के प्रत्येक पौधों को आपको ज्यादा विकसित होने के लिए आपको क्या करना है, 10 से 15 किलो जैविक खाद देना आवश्यक होता है। और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जैविक खाद ही आपको देना है, क्योंकि दोस्तों जैविक खाद देने से जो पौधा होता है वो अच्छी तरह से अच्छी तरह से विकसित होता है। और dragon fruit के पौधे से ज्यादा उत्पादन लेने के लिए आपको क्या करना चाहिए, फल देने वाले चरण में आपको क्या करना चाहिए, ज्यादा मात्रा में आपको पोटाश देना चाहिए और कम मात्रा में आपको यहाँ पर नाइट्रोजन देना चाहिए, जिससे जो dragon fruit का पौधा होता है वो आपको अधिक मात्रा में उत्पादन दे सकता है।
चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं हमारी dragon fruit ki kheti में सिंचाई की। तो वैसे तो दोस्तों dragon fruit एक ऐसा फल होता है, ऐसा पौधा होता है जिसको ज्यादा पानी रिक्वायरमेंट नहीं होती, पानी की आवश्यकता इस अनुसार इसको पानी देना होता है, मतलब थोड़ी तो नमी बनाकर रखनी होती है। नमी किस तरीके से, लगभग दोस्तों आप ड्रिप इरिगेशन सिस्टम हो गया अपना, फिर माइक्रो इरिगेशन सिस्टम हो गया, जेट इरिगेशन सिस्टम हो गया, जिसके बाद फिर स्प्रिंकलर इरिगेशन सिस्टम हो गया। आप कोई सी भी फसल मतलब पानी देने की प्रणाली को उपयोग कर सकते हैं।
अब चलिए दोस्तों बात करते हैं dragon fruit की हार्वेस्टिंग के बारे में। दोस्तों पौधे को लगाने के एक साल बाद dragon fruit में फल आना शुरू हो जाते हैं। फल आने के एक महीने बाद जो जो dragon fruit के जो फल होते हैं वो कटाई के लिए तैयार हो जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो dragon fruit के फल के जो छिलके होते हैं वो गहरे हरे रंग से लाल रंग में हो जाते हैं और लाल रंग के होने के तीन से चार दिन बाद आपको dragon fruit के फल की कटाई कर लेनी चाहिए। लेकिन दोस्तों खास बात यह है कि भारत में dragon fruit ki kheti कहीं पर भी की जा सकती है, बस बर्फ वाली जगह और जल भराव वाली जगहों को छोड़कर इसकी खेती कहीं पर भी की जा सकती है। बात करते हैं अधिकतम तापमान यानी मैक्सिमम तापमान कितना होना चाहिए, तो मैक्सिमम तापमान 50 डिग्री तक ये सहन कर सकता है और न्यूनतम न्यूनतम तापमान मिनिमम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस तक ये सहन कर सकता है।
वैसे दोस्तों ड्रैगन की खेती स्टार्टिंग में हर किसान के लिए संभव नहीं है, क्योंकि इसको सहारा देने के लिए, dragon fruit के पौधे को सहारा देने के लिए आपको पिलर्स बनाने पड़ते हैं, खंबे बनाने पड़ते हैं कंक्रीट के या फिर लकड़ी के भी खंबे लगाओगे तो भी आपको कम से कम एक एकड़ के हिसाब से चार पाँच लाख रुपए का तो पड़ ही जाएगा। और आपका ये मतलब मुनाफा, ये आपकी जो कैपिटल इसमें इन्वेस्ट हुई है, ये फिर से आने में थोड़ा टाइम लगा जाएगा, कवर होने में थोड़ा टाइम लग जाएगा।
अब चलिए दोस्तों लास्ट में बात करते हैं dragon fruit ki kheti से कितनी पैदावार हो जाती है। दोस्तों dragon fruit के एक पौधे से 20 से 25 किलो का जो dragon fruit होता है वो हमें प्राप्त हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों जो हमारे किसान भाई होते हैं वो इसके पौधे भी बेचकर अपना जो मुनाफा है वो कमा सकते हैं। हमारा ही मोटिव यही रहता है कि चाहे कोई सी भी फसल हो, कोई सा भी फसल हो, कोई सा भी जो फ्रूट हो, आपको सभी के बारे में नॉलेज हो। ये ए टू जेड जो सीरीज़ है दोस्तों, हमने इसी मोटिव से हमने स्टार्ट करी कि कोई सी भी फसल हो उसके बारे में आपको ए टू जेड जानकारी मिल सके। बुआई से लेकर कटाई तक पूरी की पूरी जानकारी आपको इस सीरीज में मिल सके, यही हमारा प्रयत्न है इन वीडियोस को बनाने का। बस दोस्तों आप वीडियो पसंद आई तो वीडियो को आप लाइक करिए, अपने किसान भाइयों के साथ शेयर करिए और जो लाल बटन है सब्सक्राइब वाला उसे तो ज़रूर प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पास वाले बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए एंड वंदे मातरम।
जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।